नमश्कार मैं हूँ आपके साथ अवंतकावस्थी स्वागत है अमारी खास पेशकिष क्रांती की चिंगारी बनी जुआला में 1857 के प्रथम स्वतंतरता संग्राम से लेकर 1947 की जंग ए आजादी में प्रयागराज यानी पहले के लहाबाद की एतिहासिक धरोहरों का महत्वपूर्ण आविस्मर्णिय वा अमूले योगदान है यहां की गली-गली और दरो दिवारे ब्रिटिश यातना के खिलाप वीर सपूतों के होसली की गवाँ है स्वाधिन्ता के लिए हुए 1857 के विद्रोह में ये जला ना केवल उत्तर पश्यम प्रांत में प्रवेश की कूंजी था बलकि गंगा और यमुना के संगम परस्यत ये जनपद कूट नीतिक द्रिस्टी से भी काफी महत्वपोंड रहा चंद्री सिखार आजाद ने अलफरेंट पार्क में 27 परवरी 1931 को अंग्रेजों से लूहा लेते हुए ब्रिटिश पुलिस के नौट बाबर और पुलिस अधिकारी विश्वेश्वर सिंग को घायल कर कई पुलिस जनों को मार गिरा था और अतता खुद को गोली मार कर आजीवन आजाद रहने की कसम पूरी की देखे हमारी एक खास पेशकश बुरा गड़ दुर्ग में चुतंतरता संग्राम की यादे देश की आजादी में बुरा गड़ खंड खास तोर पर बांदा की रनबाकुरों ने बढ़ चड़ कर हैं सालिया था जिनके निशान आज यहां दिखाई देते हैं बतादे के बुरा गड़ दुर्ग सुतंतरता संग्राम की अनिकोया देश संजोय हुए है दरसल क्रांदिकारियों का गड़ था भुरा गड़ के ला जंग्या अजादी में जान देनी वालों की स्मृति में यहां समारक बनाया गया 14 जून 1857 को अंग्रेशू के खिलाफ यहां युद्ध का आगाज हुआ इसका नितरत्व नवाब अली बहादुर दुर्तिया ने किया योपे और ब्रहार के क्रांदिकारी भेस में शामल हुए इसी दुरान क्रांदिकारी ने ततकालीन जुएंट बजिस्ट्रेट काक रोड की 15 जून 1857 को हत्या कर दी थी चमकुटी संग संतावन में वो तलवार पुरानी थी खूब लड़ी मरदानी वो तो छासी वाली रानी थी रानी लच्षिंबाई का नम आज भी अंग्रेजों के साथ युद्ध के लिए जाना जाता है और मैं आपको बता दूँ कि वो पहली है महिला बिरांगरा थी जिसने अंग्रेजों से टकर लेकर अंग्रेजों के दाथ खटे कर दिये थी उन्हें इतियास में पूरा सम्मान भी मिरा था लेकिन उनके साथ जो आजादी की जंग में सरीख हुए जिनों ने अपने प्राण निचावर कर दिये ऐसे उन तमाम करांदिकारियों का नाम आज भी इतियास के पनों से गयब है भारत की आजादी में वैसे तो पूरे देश का अपना एक अलग हाथ रहा लेकिन उस आजादी में बुंदेल खंड और खासकर बांदा के भी क्रांदिकारियों ने बर्चर करके हिस्सा लिया और अपने जानने चावर कर दिये बाजपे जी आपके बाबा उतक्रश्ट क्र पंग्त की एक रांदिकारी थे इस बुंदेल खंड़ में खासकर बांदा से तो देश की आजादी में बांदा का कितना योगदान नहीं है साधत अली बहादुर का इस जंग आजादी में 1857 में सराहनी योगदान रहा लिब्राणी रिच्पी बाई द्वारा भेजी गई राखी के पर वो उनसे युद्ध के लिए गए उस दोर जमाने पर उनके महल के पास जो खंटरहाद अंटा घर बना हुआ जैसे बिल्यड कहते हैं वहाँ पर कॉक्रोल नाम के एक अग्रीज की हत्या कर दी गई थी 16 अपरेल 1858 को जनर्रल विटलाग ने यहाँ पर अटैक किया और वो सहीद हुआ जिसका इस मारक महाराना परताब चौक चौराहे पर आज भी बना हुआ है इस जंग आजादी में सन 1921 में पंडिल लच साहो गांदोल में विदी सी कप्री कोड़ी कोतवाली के सामने जलाई थी यहां के सभी करांतकारियों ने परोक चौरूप से अपरोक चौरूप से मदद की योगदान दिया उसमें उन लोगों से मिलने के लिए चंशिख रजात सुभास सथीच चंसान्याल बाना आये और लुकते थे यहां पर मंदिर है उसपर अक्सर रुकते थे उन किरांतकारियों से इन लोगों का संपर्क बना होजा भूलाया नहीं जा सकता क्रांतकारियों का बनेदाल आपको बता दें कि अप्रेल 1858 को अंग्रेज अफ सर उविट लप का बांदा आगबर हुआ उसका बांदा के करांतकारियों से आमना सामड़ा हुआ इस युद में करीब 3000 करांतकारी शहीद हुए युद में नस्दीक की गाओं में रहने वाले नटों ने भी भाग लेकर अपना बलेदान दिया था तब से बुरहगर का किला देशुबक्ती और सततता संग्राम की करांतकारियों की यादगार की रूम में जाना जाने लगा खास बात तो यह है कि अंग्रेजों के खिलाफ युद करने वाले करांतकारियों में हर धर्म मजहब की लोग शामल थे हम अब साथ बैठे हैं जो हमारे बंदेलखन के करांतकारी रहे पनित गोपीनाथ धनादन जी उनके बेटे यहां पर हैं उन से जानेंगे कि किस तरीके से पनित गोपीनाथ जी ने यहां पर अंग्रेजों से लोहा लिया और किस तरह की क्या गढ़नीत रही और कौन-कौन किस इस तर के क्रांतकारी और क्या-क्या उन्होंने देश की आजादी में कौन-कौन सी लडाईयां लड़ी कितनी बाद जेल गए और कौन-कौन से क्रांतकारी उनसे मिलने आते रहे पंजित गोपिनाज जी गुंदेल खंज के प्रथम पंक्ति के सेनानियों में थे माश्टर दुद्दरायन आत्मा राम गोविंद्रास खेर सीता राम भागवत परमानन ब्रमानन बान्दागे गांधी लस्मिनायदा ग्नोत्री महादेव भाई चौदी चंद्भूसन गमिलबां आधे करंद्र कारी यहां पर आते यहां पर यहां वंनक्ति जांकारी मिली कि कम नक्रदीर में हम चुर्द चंदोर अजाद की भी हुपश्तिति track कि यहां रही है इसमें कितनी सच्चाई है और कि आप यहां यहां यह लोग भी 的 Jords सब्सकर रूप से सातार नदी के तक पर हरी संकरबाश परी के नाम से आजाद रह रह थे वो यहां आए और इसे तालिस में सुभाश्चन बोश यहां पर आकर कि किरानतकारियों से मिले और सस्त प्रसिशन प्रागी मंदिल में जाकर कि दिया गया अगर हम बात करें कि यहां पर जिस समय गांधी जी ने मँंबई से विधेस्य कप्रों के बहिस्कार कि बाद बहुशकर में आपके पीता जीए का कितना ही tämä यहां पर 1928 में संकरगुरु चोराहे पर विदेशी कपलों के वहिस्कार करते हुए होली जलाई गई 1930 में नमक सत्यक रह किया गया गिर्वा के जंगलों में नमक कानून तोड़ा गया 1942 में भारा छोड़ों आंदोलन में शक्री योगदान देते हुए जब उनकी गिरिपतारी हुई तो उनको तरहाई में डाला गया जेल के नियम भंग करने पर धारा बावन प्रेंच के अंतरगत उनको तेरा माहे की सजा अतिरिक्ति दी गई ऐसे कोई अभिलेख जिन्हें आप दिखा सकते हैं जो यह रहे आप देख सकते हैं यह सारे अभिलेख हैं पनित गोपी नाद जी का हूँ है और इनको जो स्वता संग्राम सेनानी का जो दिया गया था राश्टी की ओर से काम पत्र दिया गया था यह 1922 का फोटू है पंडित लच्षीम दैरा ग्रोत्री के नितुत्र में पूरा क्रांत कारियों का डल है जिला कारागार सुप्रेटेंडेंडेंट के दोड़ा 1922 का भारा छोड़ो अंदोलन का यह प्रमालपत्र जारी है साथ ही चोदी चरन सिंग राज्णैति कांफरेंस प्रेसिएंट के दोड़ा तीन माई छह माई नो माई का यह प्रमालपत्र जारी है यह 1972 में कामपत्र मानी पिधानमंती स्री मती इंद्रा गांधी द्वारा राश्टी की ओर से उन सम्मानी सोतंतर सेनानियों को दिया गया था जिन्होंने देश की आजादी में अपना योगदान दिया था अभी कुछ है उस जमाने के अगवार भी इनके पास है जब आजो आजादी के समय छपते थे आप देख पा रहे हैं कि यह बुंदेल खंड केसरी के नाम से है और इस तरह अगवार छपा करते थे मैं आपको बहुता दूँ यह अगवार इस तरह छपा जाता था इस तरह ल पूरागड दुर्ग इसमारेक में दर्ज शहीद इक्रांतिकारी नवाब अली अक्बर बेग गोलनबाग फर्याज मोहमद छता खा मुक्तियार मोहमद देविदीन कादर बेग और फिपुद्धू इद्रीस मोहमद वेद अली मोहमद अली बेग रहमत अली खां पैगाम अली देश की आजादी में बुंदेलकन खाजकर बांदा का कितना योगदान रहा हमारे बांदा का बहुत योग रहा है हमारे यहां बांदा में अक्डोटी और गोपिनाद वाइच्पी और गोपिनाद जमादन और नल्लू रांगुप्ता उसके तरही ऐसे शतनता सर्णान शनानी थे उसके नाम मैं विश्मत कर रहा हूं इसे कट्रा में तो दूपा पूर और है कि सब लोग थे तो इनने हमारे देश के अजाजी के लिए बुच अंजर की किया है कि अधिराना नार्मल शिर्ट यहां पर दिल अपर क्या सिक्षी मार्केडबनी यहां पर नार्मल शिर्ट इसका इसकी अधिरुटे में गांदी जी की सभा हूं ती इसकी सब सब्सक्राइब नहीं हुए कि उनके पिटा जी बहुत बड़े अभिकारी थे दिश्री में तो उस्वज़े से उनको चल्फर मिलता रहा लेकिन वो प्रांधिकारी थे यहां उनके पास नहीं मनमन आतलता और बैसांपायें जी और दमान प्रांधिकारी को संपन हो और वो सब्सक्राइब नहीं हुए कि पुराने लोगों में तो किजियां खतम हो गई लोग नाम लेते वाले वाले वागशे हैं इस मंदिर के बारे में बदाईए और ये मंदिर के बारे में बदाईए और ये मंदिर का आजादी में कितना योगदान रहा है जब हम आए थे यहां तो बेट लगा था हांथी दर्वाज़ा था और नीचे बेस्मेंड था और सब तूटा हुआ है उठादी वाले नहीं थी पड़े था मैदान था और बताते हैं कि चंद सेकर आजाद यहां रुके रहे है आजादी के समय में क्योंकि हमारी इतनी उमर भी नहीं है कि हम आगी की बार बता दें जिस पोजीर समय आए थे वह पूरा रोड में दबा हुआ है कि बेस्मेंट सा नीचे बेस्मेंट में च्प्ते थे तिवाई जी यह बड़ा प्राचेट मंदिर बताया जाता है और आजादी की लड़ाई में भी इस मंदिर का हम योगदान रा क्या है मंदिर के बारे में शुना है तो यहीं क्रांदकारी रुखते थे हैं क्या नाम है आपका दाश्टर संजे जी यहां के जो क्रांदकारी रहे आपके रिक नाम बी यहां वहीं करांदकारि यो में गिंती होती रही यह क्या ठाउं के बारे में अज्ट है जहां पर आज्वाप्ता में लेक्या है यह वह जागह में बहुत प्राचीन मंदिर है, सरीजी का मंदिर है और उस समय आजादी के समय यह पूरा जंगल था और यहाँ पर हमारे देश के जाने माने करांतीकारी सुबाश चंडर गुशन से ख राजास सरीखे यहाँ आते थे और यहाँ के जो करांतीकारी थे परदिगोपी नादनादन महराज, रुद्रदेव शर्मा, अलकालोहार, सरीखे बांदा के और दुंदेल खंड के जो नामी से नामी से नामी थे, वह यहां आकर के बैट करके मंतड़ा होती थी और रड़नीदी बनाई जाती थी. ऐसी कोई बात जो आपके नाना ने आपको बटाई हो, आजादी से सम्मंधित, कोई लड़ाई, कोई अंग्रेजों से पुटबेड़, उन्हों ने उनके साथ मैं काफी लंबे समय तक रहा और रियात्राइब उनके साथ की, तो उन्हों ने मुझे एक बार यह बतलाया था, क उन्हों ने एक बात यह बताई थी, कि राजा मनुलाल यहां के थे, और उधर जो राजा थे रियुआ के, तो राजा रियुआ वहां चिराउंजी के बोरे में असलहे और कार्तूस भर करके मनुलाल अवस्तिक बाद भेजा करते थे, मनुलाल अवस्ति जी हमें वो कार्तू यहां किया है गांधी जी भी आये हैं और रहर प्रसाद के रुके थे और यहां भी दर्शन करने भोले वावा किया थे और यहां से कुरांथिकारीयों से मिल करते हुए आप पूर्णी की घड़ा घड़ के लिए का इतिहाद है कि बतारा जाता है के लिए बुरगण केले में ही कठा हुए थे यहां से तीन दिन के अंदर रानी की मदद को जहासी पहुँच गये थे वही किले से ढलते सूरज को देखना आखों को एक अलगी तरह की खुशी देता है किले का इतिहास और महत्व राजा छत्र साल के पुत्रों पुंदेला शासनकाल और रिदैशाह और जगतराय से जुड़ा हुआ है जगतराय के पुत्र कीरत सिंग ने 1746 में किले की मरमत करवाई थी किले की देखरेग के जमेदारी नोने अरजुन सिंग को दी गई थी बुरागण का इतिहास कुछ ऐसा है कि 1787 में बाना का शासन अली बहादुर प्रिथम के हाथों में आ गया अली बहादुर प्रिथम का युद्धिर 1720 बान नबे की लगभग बुरागण के प्रसाशक नोने अरजुन सिंग से हुआ जिसके बाद किला कुछ समय तक नवाबु के शासन में रहा लेकिन कुछ समय बाद ही राजराम दावगा और लक्ष्मन सिंग दावगा ने किने को अपने अधिकार में ले लिया जिसका शासन गुमान सिंग के नाथी के हाथों में था जिस समय खड़े हैं भारत की आजादी में अपना सर्वस निचावर कर देने वाले एक ऐसे क्रांतिवीर के घर में जिनका नाम भारत के एतिहास में बड़े संबान और एत्राम से लिया जाता है पंडित गोपीनाद धनादंजी भारत के आजादी में अपना सर्वस निचावर करने वाले जिन्होंने आजादी की लड़ाई में एक बड़ा योगदान दिया हम उनके घर पर आचुके हैं और मैं आपको कैमरामेंट से कहूंगा इजी है पीछे पंडित गोपीनाद धनादंजी का इस्टेचू है और ये परिवार क्रांदगारी परिवारा और मैं अपने कैमरामेंट से कहूंगा कि उपर भी भिखा हैं इन्हों में जो प्लग दिया हासिल की इन्होंने आजादी की लड़ाई में जो अपना योगदान दिया औ ये वी क्रांदगारी रहे और अभी इनके परिवार में इनके बच्चे इनके पोते हैं उनसे भी बात करें और जानेगी पंडित गोपीनाद धनादंजी की संसमर्णों के बारे परिवी दिखा था तो कर्में की प्टेमिलिकी उनसे टीस में और नसे थेस दो आजे गए और हमारी नाइटी बुर्दी जाए तो लोग मिलने आते रहते थे किसी प्रगार की तज्याद देनी है और कोई दिखता सो को चाशान दो बताईएगा कि आपके पिदा जी क्रांदगारी रहे और उन्होंने अखवार भी निकला उसमें कौन सा अखवार निकलते थे सब्सक्राइब भारत की आजादी में बुंदेल खन खासकर बांदा का कितना योगदान रहा और यहां जो काल्विंगन चोरा है इसका कि आपके बाबा भी पुराने जमीदार रहे और आजादी के में उनका भी प्रतेच्य परोच रूप से काफी सब्सक्राइब भारत का इद्धियास का लिखना हुआ उसकी धेरों प्रतियां हमारे रखी रहती थी और वो चुटाब समाज में बाती जाती थी वो किताब बैन थी अंग्रेदों के तरब से लेविन पिर्मी वो किताब यहां प्रज़र्व की जाती थी और उसका इसकी में संहोता थी इसके अलावा उसकाई बात राजिकालियों को समच्छन भी देने की बात हमें सुनी है अपर तक से उगडान तो रहा नोना अरजुन सिंग पर जादा विश्वास होनी की वज़़ा से उन्हें बांदा का शासन सौप दिया गया लेकिन कुछ समय के बाद अरजुन सिंग की मृति हो गई जिसके बाद अली बाहदूर के लिए पर शासन करने लगा सन 1802 में अली बाहदूर की भी मौत हो गई और किले का शासन गौरिहार महराज के हाथों में चला गया ब्रटेश सामराज के किलाफ महान सुतनतता संग्राम 14 जून 1857 को हुआ युद का नीतरत बांदा में अली बाहदूर दुतिया ने बुरागर किले से किया युद्ध सोच से भी जादा फ्यानक था नवावों के द्वारा हंग्रेजों के खिलाफ अस लडाई में काइनपूर, इलहबाद और बिहार की क्रांतिकारी भी शामल हुए बुरागर का किला सिर्फ एक इतिहास का पन्नाया टुकडा नहीं है, जो कि वक्त के साथ पुराना हो जाएगा या ठह जाएगा, यह बलदान, देशवक्ती, संप्रोब्रता और समानता का प्रतीक है यह किला उस लडाई का गवाह है, जहां अलग-अलग संप्रदायों, नस्तलों, समुधायों, धर्मों के लोगों ने एक दूस्ते का हाथ थाम, विदेशी शासकों के खिलाफ लंबी जंग लड़ी थी इस्पेशल ड्रेस, के नियूस इंडिया हमारी खास पेशकृस में बस इतना ही, देखते रहिए, के नियूस इंडिया, नमस्कार